नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Kimi from BrightSkills with Kimi channel से और एक बार फिर से हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। सो गाइस, जो आप जानते हैं जैसा कि कि हमारा ये चैनल एक ऑलराउंडर चैनल है। सो गाइस, आज का टॉपिक हमारा टेक्नोलॉजी के ही ऊपर है। बट uh, गाइस, आज का टॉपिक थोड़ा अलग है कॉज इसमें थोड़ी रिपेयरिंग भी आई है। ये देखिए गाइस, ये वाला मेरा स्पीकर था, पिछले कम से कम दस दिन से इसमें कुछ प्रॉब्लम आ रही थी कि ये बज नहीं पा रहा था। सो, मैंने ये देखिए गाइस, ये जो स्पीकर है इसको पूरी तरह से निकाला और फिर अंदर की इसकी जो मशीनरी है उसमें एक टाँका निकल रहा था। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कौन सा टाँका निकल रहा था। गाइस, ये वाला टाँका निकल रहा था तो सोल्टन वायर से मैंने उसको फिक्स कर दिया है। सो गाइस, अगर आप लोगों को ये वाली अगर कभी प्रॉब्लम आए आए तो आप इसे फुल खोलिए, उसके बाद आप इसमें आराम से अपना कोई टाका जोड़ लीजिए, इसमें जो टाका उसमें निकला हुआ हो उसे जोड़ लीजिए। फिर गाइस स्पीकर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। स्पीकर में ये प्रॉब्लम ज़रूर आती है क्योंकि इसकी वायरिंग बहुत ही ज़्यादा पतली होती है गाइस। सो, मैंने सोचा कि ये चीज़ मैंने भी की है तो क्यों ना मैं अपने यूट्यूब चैनल पे भी ये चीज़ स्प्रेड करूं, क्योंकि लोग अक्सर करके ऐसे स्पीकर्स को फेंक देते हैं जो चलते नहीं हैं बट उसे खोल के नहीं देखते। सो गाइस, इसकी रिपेयरिंग बहुत इजी है, बस एक आध टाका ही इसमें कभी-कभी निकल जाता है। सो गाइस, अब मैं इसे आपको बंद कर करना सिखाती हूँ क्योंकि कुछ लोगों की प्रॉब्लम होती है। देखिए गाइस, ये कहीं भी इसमें स्क्रू आपको नहीं दिखेगा, कॉज अभी मैं आपको दिखाती हूँ ऐसा क्यों होता है। सो गाइस, आपको सबसे पहले इस पे ये स्पीकर रख देना है, जो इनर कोर का स्पीकर होता है इसको रख देना है और फिर आउटर बॉडी को इस पर लगाना है। ये देखिए गाइस, अब मैंने इसकी आउटर बॉडी भी इसके ऊपर लगा दी है, ये येलो कलर की। गाइस, इस पे ये वाला पार्ट जो आप इसके ऊपर देख रहे हैं, ये ये जो इस पे फिक्स रहता है, तो ये वाला पार्ट इसके ऊपर एक्चुअली फिक्स रहता है, तो स्क्रूज इसके अंदर छुपे रहते हैं। इसे आप नाइफ से निकाल के जब भी इसे आपको खोलना हो तो आप इसे निकाल सकते हैं आराम से। सो गाइस, अब मैंने इसके ऊपर चारों स्क्रू लगा दिए हैं इसके, ये एक दो तीन चार, चार स्क्रू लगा दिए हैं। अब इसकी आउटर बॉडी हमें सिर्फ इसके ऊपर गाइस ऐसे करके फिक्स कर देनी है, बाकी कुछ नहीं करना। ये देखिए गाइस, इस तरह से इसको सेट करना है और ऐसे दबा देना है बस चारों तरफ से।
सो गाइस हमारे स्पीकर्स बिल्कुल ठीक हो गए हैं। ये देखिए, बिल्कुल अब ठीक हो चुके हैं हमारे स्पीकर्स। सो, देखिए कितना आसान था गाइस और लोग इस टाइप के स्पीकर्स को अक्सर फेंक देते हैं। बट गाइस ऐसा नहीं है, आप इसे रिपेयर कर सकते हैं। अगर आप इस सोल्टन वायर सो और सोल्टन आयरन और एक छोटा सा स्क्रू ड्राइवर ही हो तो भी आप कर सकते हो। और अगर आप इस सोल्टन वायर की फैसिलिटी नहीं है तो आप ग्लू गन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। बस आपको उस टाके को उस जगह पे चिपकाना ही है, बाकी कुछ नहीं करना। Thank you guys, like, comment and share and just subscribe.